नमस्कार, Skill Gyan चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट गुरप्रीत। दोस्तों, अगर आपका Post Office में एक सेविंग अकाउंट है या फिर किसी भी तरह का कोई फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट है और आपको इमरजेंसी में पैसे की जरूरत पड़ गई है और आप उसको समय से पहले यानी कि प्री मैच्योर उसको क्लोज करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए एक प्रॉपर प्रोसीजर होता है और उसके लिए आपको एक फॉर्म फिल करना पड़ता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आप अपने किसी भी सेविंग अकाउंट या फिर किसी फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट को समय से पहले यानी कि उसके मैच्योर होने से पहले उसको बंद करवाना चाहते हैं तो आप उसको कैसे बंद करवा सकती हैं। तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से और एंड तक देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपना कोई भी अकाउंट क्लोज करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दो तरीके, दो मेथड मिल जाएंगे। सबसे पहला तरीका है कि आप उसको ऑनलाइन Post Office की मोबाइल बैंकिंग या फिर नेट बैंकिंग की मदद से भी क्लोज करवा सकती हैं। और दूसरा तरीका है कि आप Post Office में जाकर एक फॉर्म फिल करके भी आप अपना अकाउंट जो है प्री मैच्योर क्लोज करवा सकती हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें ऑनलाइन अकाउंट क्लोज करवाने के बारे में, तो मैं अपने चैनल पर Post Office की मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग के बारे में बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख लीजिएगा। वैसे मैं आपको एक ऑनलाइन डेडिकेटेड वीडियो बनाकर दे दूंगा जिसमें मैंने बताया होगा कि आप किस तरीके से ऑनलाइन यानी कि Post Office की इंटरनेट बैंकिंग की मदद से आप अपना कोई भी अकाउंट जो है वो क्लोज करवा सकती हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप किस तरीके से Post Office में जाकर एक फॉर्म फिल करके अपना जो अकाउंट है वो क्लोज करवा सकती हैं। तो यहाँ पर भी दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आपका Post Office में एक अकाउंट है तो आपने एक बात ध्यान रखनी है कि उसको दो तरीके से क्लोज करवाया जा सकता है। पहला तरीका तो ये है कि आपका जो अकाउंट है वो मैच्योर हो चुका है और उसका इंटरेस्ट भी आपको मिल चुका है और आप उस अकाउंट को मैच्योरिटी के बाद क्लोज करवाने जा रहे हैं। लेकिन हम यहाँ पर स्पेशली बात कर रहे हैं वो अकाउंट जिसको कि आप मैच्योरिटी से पहले बंद करवाना चाहती हैं। तो चलिए दोस्तों हम जान लेते हैं कि कौन सा फॉर्म फिल करना है और उसके साथ कौन-कौन से आपने डॉक्यूमेंट देने हैं।
तो दोस्तों अगर आप Post Office में अपने किसी भी अकाउंट को क्लोज करवाना चाहते हैं तो अकाउंट को क्लोज करवाने के लिए आपको ये वाला फॉर्म फिल करना पड़ता है और इस फॉर्म का नाम है account closure form S B seven A. तो इस फॉर्म का नंबर है एस बी सेवन ए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस फॉर्म के दो पार्ट हैं, एक है लेफ्ट साइड एक है राइट साइड। तो चलिए इस फॉर्म को हम फिल करना शुरू करते हैं। तो हम लेफ्ट साइड से स्टार्ट करेंगे। तो लेफ्ट साइड के सबसे ऊपर लिखा हुआ है कि इस फॉर्म के साथ आपको अपनी वो वाली पासबुक भी लेकर आनी है जिस पासबुक को यानी कि जिस अकाउंट को आप क्लोज करवाना चाहते हैं। तो इसके अलावा यहाँ पर चलिए अब हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से कॉलम हमें यहाँ पर फिल करने हैं।
तो सबसे पहले आपको यहाँ पर Post Office का नेम फिल कर देना है, उस Post Office का नाम फिल करना है यहाँ पर जिस Post Office में आपका अकाउंट है। तो यहाँ पर Post Office का नाम एंटर करने के बाद आपने यहाँ पर डेट एंटर कर देनी है और डेट एंटर करने के बाद यहाँ पर नीचे आपसे पूछा गया है कि आप जिस अकाउंट को क्लोज़ करवाना चाहते हैं उस अकाउंट की किस्म कौन सी है, यानी कि क्या वो एक सेविंग अकाउंट है या फिर वो एक RD अकाउंट है या फिर वो एक टीडी अकाउंट है। इसके अलावा यहाँ पर आपको M I S, P P F, N S C और एस सी एस एस की ऑप्शन मिल जाती है, यानी कि आप जिस भी अकाउंट को क्लोज़ करवाना चाहते हैं उस अकाउंट का नाम आपने यहाँ पर लिख देना है कि यानी कि कौन सा अकाउंट है वो। इसके बाद यहाँ पर आपने नीचे उस अकाउंट का नंबर लिख देना है। तो जो भी नंबर है इसको लिखने के बाद आपने यहाँ पर नीचे उस अकाउंट के अंदर कितनी रकम है वो यहाँ पर रकम आपने एंटर कर देनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपने उस रकम को अंकों में एंटर करना है और उसके बाद यहाँ पर आपने उस रकम को शब्दों में लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपने अपने सिग्नेचर कर देने हैं और यहाँ पर आपको इसके अलावा इसके नीचे वाला पार्ट जो है आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप खुद Post Office में जाकर अपना अकाउंट क्लोज़ करवा रहे हैं। तो अब हम बात करते हैं इस Form के राइट साइड की। तो राइट साइड के ऊपर सबसे ऊपर लिखा हुआ है पेमेंट ऑर्डर और उसके नीचे लिखा है फॉर ऑफिस यूज़ ओनली, यानी कि ये जो साइड है ये ऑफिस के द्वारा यानी कि Post Office के द्वारा फिल की जाएगी। तो यहाँ पर सबसे नीचे आपने एक बार फिर से सिग्नेचर कर देने हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो Form है इस Form के साथ आपने अपनी जो पासबुक लगाकर Post Office में दे देनी है और आपकी जो एप्लीकेशन है वो प्रोसेस हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों ये Form इंग्लिश में है, यही Form मैं आपको हिंदी में भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि खाता बंद करने का Form एस बी सेवन ए का जो हिंदी का जो Form है वो भी आप यहाँ पर देख सकती हैं। तो ये भी सेम उसी तरीके से फिल किया जाएगा। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपने डाकघर का नाम लिख देना है, उसके बाद आपने तारीख लिख देनी है, उसके बाद आपने अपने खाते की किस्म यहाँ पर लिख देनी है। यहाँ पर अंकों में अपनी जो अमाउंट है यानी कि रकम है उसको लिखने के बाद यहाँ पर आपने शब्दों में भी जो अमाउंट है उसको लिख देना है। यहाँ पर आपने अपने सिग्नेचर कर देने हैं और जो राइट साइड का Form है वो Post Office के द्वारा फिल किया जाएगा। यहाँ पर नीचे भुगतान के नीचे आपके एक सिग्नेचर होंगे, उसको भी आप सिग्नेचर वहाँ पर कर दीजिएगा। लेकिन यहाँ पर मैं दोस्तों आपको एक बात बता दूं कि कोई भी अकाउंट अगर क्लोज़ करवाना हो तो उस अकाउंट को क्लोज़ करवाने के लिए कुछ एक मिनिमम लिमिट होती है, टाइम की लिमिट होती है, यानी कि वो अकाउंट open करने के कितने समय बाद आप उसको क्लोज़ करवा सकती हैं। तो चलिए जानते हैं कि आप किस अकाउंट को कितने समय बाद क्लोज़ करवा सकती हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक टेबल दिखा रहा हूँ और इस टेबल के अंदर लिखा हुआ है कि आप किस अकाउंट को कब बंद करवा सकती हैं और उसके अंदर क्या-क्या कंडीशन होगी जिसके बाद आप उस अकाउंट को बंद करवा सकती हैं, यानी कि pre mature close करवा सकती हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं सबसे पहला अकाउंट है वो है Post office सेविंग अकाउंट। तो दोस्तों ये जो सेविंग अकाउंट है इसको आप किसी भी टाइम पर क्लोज़ करवा सकती हैं, यानी कि आज अगर आपने इसको ओपन करवाया है तो अगले ही दिन आप उसको क्लोज़ भी करवा सकते हैं।
इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं दूसरे नंबर पर जो अकाउंट है उसका नाम है रेकरिंग डिपॉजिट। तो दोस्तों ये जो रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट है ये अकाउंट ओपन करवाने के तीन साल के बाद ही क्लोज़ करवाया जा सकता है। और अगर आप तीन साल के बाद यानी कि प्री मैच्योर यानी कि समय से पहले उसको बंद करवाते हैं, तो मैं दोस्तों आपको यहाँ पर बता दूँ कि RD अकाउंट जो है वो पाँच साल का अकाउंट होता है और अगर आप उसको पाँच साल के पहले ही क्लोज़ करवा देते हैं तो उसके ऊपर जितनी भी उसके अंदर रकम होगी उसके ऊपर आपको सेविंग बैंक का जो इंटरेस्ट रेट मिलेगा। इसके बाद जो है हमारा टीडी अकाउंट। दोस्तों टीडी अकाउंट जिसको हम फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट बोलते हैं, तो इस अकाउंट को ओपन करवाने के छः महीने के बाद आप क्लोज़ करवा सकते हैं प्री मैच्योर। यहाँ पर आपको मैं ये भी बता दूं कि चार तरह की टीडी अकाउंट होती है, one year, two year, three year और फाइव ईयर। तो उसको आप इस कंडीशन में क्लोज़ करवा सकती हैं। इसके बाद हमारा आ गया एम आई एस अकाउंट यानी कि मंथली इनकम स्कीम अकाउंट। तो इसको आप ओपन करवाने के एक साल के बाद क्लोज़ करवा सकती हैं। तो ये भी अकाउंट जो होता है वो पाँच साल का होता है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर पब्लिक प्रोविडेंट फंड देख सकते हैं, इसके अंदर भी कंडीशन है। तो कंडीशन इसके अंदर यह है कि आप अकाउंट ओपन करवाने के पाँच साल के बाद क्लोज करवा सकते हैं, लेकिन उसके अंदर भी एक कंडीशन है कि जो जिस व्यक्ति का जो अकाउंट है वो अगर बीमार है या फिर किसी हायर एजुकेशन या फिर एनआरआई स्टेटस के बाद ही आपका ये जो अकाउंट है वो क्लोज हो सकता है। इसके बाद आ गया आपका एसएसए यानी कि Sukanya Samriddhi Account. तो इसको आप क्लोज़ नहीं करवा सकते हैं। इसको आप अगर क्लोज़ करवाना चाहते हैं तो आप जिस भी गर्ल चाइल्ड का ये जो अकाउंट है उसकी मैरिज पर या फिर उसके 18 साल की एज कंप्लीट होने के बाद ही उसको आप क्लोज़ करवा सकती हैं। उसके बाद आ गया सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, तो इसको आप किसी भी टाइम पर क्लोज़ करवा सकती हैं। तो दोस्तों इसके बाद हमारा जो अकाउंट आ गया वो है National Saving Certificate. तो दोस्तों इसके अंदर प्री मैच्योर इनकैशमेंट जो है उसकी परमिशन नहीं दी जाती, एक्सेप्ट जो अगर पॉलिसी होल्डर यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट यानी कि एनएससी होल्डर का अगर उसकी डेथ हो गई है तो उसकी जो क्लोजर वो हो जाएगी। इसके बाद हमारा आ गया केवीपी अकाउंट यानी कि किसान विकास पत्र। इसको आप अकाउंट ओपन करवाने के दो साल और छः महीने के बाद क्लोज़ करवा सकते हैं। यहाँ पर एक और बात नीचे आप स्टार में आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि कोई भी अकाउंट pre mature close करवाने की उसकी फ़ीस है। और दोस्तों ये जो फ़ीस है ये टाइम टू टाइम चेंज होती रहती है, इसीलिए मैं आपको इस वीडियो में उसकी जो फ़ीस है वो नहीं बता रहा हूँ। तो अगर आप ऐसी कंडीशन में आते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी फिक्स डिपॉजिट को प्री मैच्योर क्लोज करवाना चाहते हैं तो उसकी क्या फ़ीस लगेगी वो एट ए टाइम आप Post Office से आप पूछ लीजिएगा।
तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, आपको इस वीडियो से कोई नई नॉलेज मिली होगी। तो इस वीडियो को आप लाइक भी करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। इसके अलावा दोस्तों Post Office की सभी स्कीम्स के बारे में मैंने बहुत सारी वीडियोस जो कि डिटेल में आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी वो ऑलरेडी बनाई हुई हैं, तो आप उन वीडियोस को भी देखिएगा और अपनी नॉलेज को भी आप बहुत ज्यादा इंप्रूव कर सकती हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई सवाल है, आपके मन में कोई भी किसी प्रकार का डाउट है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपके सवालों का जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। तो जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।